coffee. मैंने सवाल किया, आप कॉफ़ी क्यों पीते हैं? उन्होंने जवाब दिया, आप क्यों नहीं पीते? मुझे इसमें सिगार की सी बू आती है। अगर आपका इशारा इसकी सौंधी सौंधी खुशबू की तरफ है तो ये आपकी क़ुव्वत शामा की कोताही है। गो कि उनका इशारा सरीहन मेरी नाक की तरफ था। ताहम रफ़ शर की खातिर मैंने कहा, थोड़ी देर के लिए ये मान लेता हूँ कि कॉफ़ी में से वाकई भीनी भीनी महक आती है, मगर ये कहाँ की मंतिक है कि जो चीज़ नाक को पसंद हो वो हलक में उंडेल ली जाए। अगर ऐसा ही है तो कॉफ़ी का इत्र क्यों न कशीद किया जाए ताकि अदबी महफ़िलों में एक दूसरे के लगाया करें। तड़प कर बोले, साहब, मैं माकूलात में माकूलात का दखल जायज़ नहीं समझता, ता वक्त के इस घपले की असल वजह तलफ़्फ़ुज़ की मजबूरी न हो। कॉफ़ी की महक से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए एक तरबियत याफ्ता ज़ौक़ की ज़रूरत है। यही सौंधापन लगी हुई खीर और धुंगारे रायते में होता है। मैंने माज़रत की, खुरचन और धुंगार दोनों से मुझे मतली होती है। फरमाया, ताज्जुब है, यूपी में तो शोरफा बड़ी रग़बत से खाते हैं। मैंने इसी बिना पर हिंदुस्तान छोड़ा। चरांदे होकर कहने लगे, आप कायल हो जाते हैं तो कज बहसी करने लगते हैं। जवाबन अर्ज़ किया, गर्म ममालिक में बहस का आगाज़ सही मानों में कायल होने के बाद ही होता है। दानिस्ता दिल आज़ारी हमारे मशरब में गुनाह है, लिहाजा हम अपनी असल राय का इजहार सिर्फ नशा और गुस्से के आलम में करते हैं। खैर, ये तो जुमला मुतरज़ा था, लेकिन अगर ये सच है कि कॉफ़ी खुश जायका होती है तो किसी बच्चे को पिलाकर उसकी सूरत देख लीजिए। झल्ला कर बोले, आप मासूम बच्चों को बहस में क्यों घसीटते हैं? मैं भी उलझ गया। आप लोग हमेशा बच्चों से पहले लफ्ज़ मासूम क्यों लगाते हैं? क्या इसका ये मतलब है कि कुछ बच्चे गुनहगार भी होते हैं? खैर, आपको बच्चों पर एतराज़ है तो बिल्ली को लीजिए। बिल्ली ही क्यों, बकरी क्यों नहीं? वो सचमुच मचलने लगे। मैंने समझाया, बिल्ली इसलिए कि जहाँ तक पीने की चीज़ों का ताल्लुक़ है, बच्चे और बिल्लियाँ बड़े भले की बुरे भले की कहीं बेहतर तमीज़ रखते हैं। इरशाद हुआ, कल को आप ये कहेंगे कि चूँकि बच्चों और बिल्लियों को पक्के गाने पसंद नहीं आ सकते, इसलिए वो भी लोगों हैं। मैंने उन्हें यकीन दिलाया, मैं हरगिज़ ये नहीं कह सकता। पक्के राग इन्हीं की ईजाद है। आपने बच्चों का रोना और बिल्लियों का लड़ना। बात काट कर बोले, बहरहाल सकाफ़ती मसाइल का फ़ैसला हम बच्चों और बिल्लियों पर नहीं छोड़ सकते।
आपको यकीन आए या ना आए, मगर ये वाक़या है कि जब भी मैंने कॉफ़ी के बारे में इस्तिस्वाब राय आम्मा किया, इसका अंजाम इसी किस्म का हुआ। शायकीन मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय उल्टी जिरह करने लगते हैं। अब मैं इसी नतीजे पर पहुँचा हूँ कि कॉफ़ी और क्लासिकी मौसीकी के बारे में इस्तिफ़सार राय आम्मा करना बड़ी नाआक़िबत अंदेशी है। ये बिल्कुल ऐसी ही बदमज़ाक़ी है जैसे किसी नेक मर्द की आमदनी या खूबसूरत औरत की उम्र दरियाफ़्त करना। इसका ये मतलब नहीं कि नेक मर्द की उम्र और ख़ूबसूरत औरत की आमदनी दरियाफ़्त करना ख़तरे से ख़ाली है। ज़िंदगी में सिर्फ़ एक शख्स ऐसा मिला जो वाकई कॉफ़ी से बेज़ार था, लेकिन उसकी राय इस लिहाज से ज़्यादा काबिल इल्तिफ़ात नहीं कि वो एक मशहूर कॉफ़ी हाउस का मालिक निकला। एक साहब अपनी पसंद के जवाज़ में सिर्फ़ ये कहकर चुप हो गए कि छुटती नहीं है मुँह से ये कॉफ़ी लगी हुई। मैंने वजाहत चाही तो कहने लगे, दरअसल ये आदत की बात है, ये कमबख्त कॉफ़ी भी रिवायती चने और डोमनी की तरह एक दफ़ा मुँह लगने के बाद छुड़ाए नहीं छूटती, है ना? इस मकाम पर मुझे अपनी माजूरी का एतराफ़ करना पड़ा कि बचपन ही से मेरी सेहत ख़राब और सोहबत अच्छी रही, इसलिए इन दोनों खूबसूरत बलाओं से महफूज रहा। बाज़ अहबाब तो इस सवाल से चिराग पा होकर ज़ातियात पर उतर आए। मैं ये नहीं कहता कि वो झूठे इल्ज़ाम लगाते हैं। ईमान की बात यह है कि झूठे इल्ज़ाम को समझदार आदमी नहायत एतमाद से हंसकर टाल देता है, मगर सच्चे इल्ज़ाम से तन बदन में आग लग जाती है। इस ज़िम्न में जो मुतज़ाद बातें सुनना पड़ती हैं, इनकी दो मिसालें पेश करता हूँ। एक करम फरमा ने मेरी बेजारी को महरूमी पर महमूल करते हुए फरमाया, हाय कमबख्त तूने पी ही नहीं। उनकी खिदमत में हल्फिया अर्ज़ किया कि दरअसल बीसियों गैलन कॉफ़ी पीने के बाद ही ये सवाल करने की ज़रूरत पेश आई। दूसरे साहब ने ज़रा खुलकर पूछा कि कहीं कॉफ़ी से चिढ़ की असल वजह मादे के वो दाग, अल्सर्स तो नहीं जिनको मैं दो साल से लिए फिर रहा हूँ और जो कॉफ़ी की तेज़ाबियत से जल उठे हैं? और इसके बाद वो मुझे नहायत तशख़ीसनाक नज़रों से घूरने लगे। इस्तिस्वाब राय आमा का हश्र आप देख चुके। अब मुझे अपने तासुरात पेश करने की इजाज़त दीजिए। मेरा ईमान है कि कुदरत के कारखाने में कोई शय बेकार नहीं। इंसान गौर फ़िक्र की आदत डाले या महज़ आदत ही डाल ले तो हर बुरी चीज़ में कोई न कोई खूबी ज़रूर निकल आती है। मिसाल के तौर पर हुक्के ही को लीजिए। मोतबर बुज़ुर्गों से सुना है कि हुक्का पीने से तफर्रुकात पास नहीं भटकते, बल्कि मैं तो ये अर्ज़ करूँगा कि अगर तंबाकू ख़राब हो तो तफर्रुकात ही पर क्या मौकूफ़ है, कोई भी पास नहीं भटकता।
अब दीगर मुल्की अशियाए खुर्दनोश पर नज़र डालिए। मिर्चें खाने का एक आसानी से समझ में आने वाला फ़ायदा ये है कि उनसे हमारे मशरिकी खानों का असल रंग और मज़ा दब जाता है। ख़मीरा गाँव ज़बान इसलिए खाते हैं कि बग़ैर राशन कार्ड के शक्कर हासिल करने का यही एक जायज़ तरीक़ा है। जोशांदा इसलिए गवारा है कि इससे न सिर्फ़ एक मुल्की सनअत को फ़रोग़ होता है, बल्कि नफ्स अम्मारा को मारने में भी मदद मिलती है। शलगम इसलिए ज़हर मार करते हैं कि इनमें विटामिन होता है। लेकिन जदीद तिब्बी रिसर्च ने साबित कर दिया है कि कॉफ़ी में सिवाय कॉफ़ी के कुछ नहीं होता। अहले ज़ौक़ के नज़दीक यही इसकी खूबी है। मालूम नहीं कॉफ़ी क्यों, कब और किस मर्दुम आज़ार ने दरियाफ़्त की, लेकिन ये वसूक़ के साथ कह सकता हूँ कि यूनानियों को इसका इल्म नहीं था। अगर उन्हें ज़रा भी इल्म होता तो चरायता की तरह ये भी यूनानी तिब का जुज़्व आज़म होती। इस क़यास को इस अम्र से मज़ीद तक़वियत होती है कि कस्बों में कॉफ़ी की बढ़ती हुई खपत की ग़ालिबन एक वजह ये भी है कि अताइयों ने अल्लाह शाफ़ी अल्लाह काफ़ी कहकर मुअख़्ख़िरुज़ ज़िक्र का सफ़ूफ़ अपने नुस्ख़ों में लिखना शुरू कर दिया है। ज़माने कदीम में इस किस्म की जड़ी बूटियों का इस्तेमाल अदावत और अक़द सानी के लिए मखसूस था। चूँकि आजकल इन दोनों बातों को मायूब ख़याल किया जाता है, इसलिए सिर्फ़ इज़हार ख़ुलूस बाहमी के लिए इस्तेमाल करते हैं। सुना है कि चाय के बड़े खूबसूरत बाग़ होते हैं। ये बात यूँ भी सच मालूम होती है कि चाय अगर खेतों में पैदा होती तो एशियाई ममालिक में इतनी अफरात से नहीं मिलती, बल्कि गल्ले की तरह गैर ममालिक से दरामद की जाती। मेरी मालूमात आम्मा महदूद हैं, मगर क़यास यही कहता है कि कॉफ़ी भी ज़मीन ही से उगती होगी, क्योंकि इसका शुमार उन नेमतों में नहीं जो अल्लाह ताला अपने नेक बंदों पर आसमान से बराह रास्त नाज़िल करता है। ताहम मेरी चश्म तख़य्युल को किसी तौर ये बावर नहीं आता कि कॉफ़ी बाग़ों की पैदावार हो सकती है। और अगर किसी मुल्क के बाग़ों में ये चीज़ पैदा होती है तो अल्लाह जाने वहाँ के जंगलों में क्या उगता होगा। ऐसे अरबाब ज़ौक़ की कमी नहीं जिन्हें कॉफ़ी इस वजह से अज़ीज़ है कि ये हमारे मुल्क में पैदा नहीं होती। मुझसे पूछिए तो मुझे अपना मुल्क इसलिए और भी अज़ीज़ है कि यहाँ कॉफ़ी पैदा नहीं होती। मैं मशरूबात का पारिख नहीं हूँ, लिहाजा मशरूब के अच्छे या बुरे होने का अंदाज़ा उन असरात से लगाता हूँ जो उसे पीने के बाद रूनुमा होते हैं। इस लिहाज से मैंने कॉफ़ी को शराब से बदर जहाँ बदतर पाया।
यहाँ मुझे कॉफ़ी से अपनी बेज़ारी का इजहार मकसूद है। कॉफ़ी के तरफ़दार अक्सर ये कहते हैं कि ये बेनशे की प्याली है। बिल फ़र्ज़ मुहाल ये गुज़ारिश अहवाल वाक़ई या दावा दुरुस्त है तो मुझे उनसे दिली हमदर्दी है, मगर इतने कम दामों में आखिर वो और क्या चाहते हैं। कॉफ़ी हाउस की शाम का क्या कहना, फ़ज़ा में हर तरफ ज़हनी कोहरा छाया हुआ है, जिसको सरमायादार तबका और तलबा सुर्ख सवेरा समझकर डरते और डराते हैं। शोर व शग़ब का ये आलम की अपनी आवाज़ सुनाई नहीं देती और बार बार दूसरों से पूछना पड़ता है कि मैंने क्या कहा। हर मेज़ पर तिश्नगान इल्म कॉफ़ी पी रहे हैं और गुरूब आफ़ताब से गरारे तक या अवाम और आम के ख़ास पर बुक़राती लहजे में बहस कर रहे हैं। देखते ही देखते कॉफ़ी अपना रंग दिखाती है और तमाम बनी नौ इंसान को एक बरादरी समझने वाले थोड़ी देर बाद एक दूसरे की वल्दियत के बारे में अपने शकूक अपने शकूक का सलीस उर्दू में इजहार करने लगते हैं, जिससे बैरों को कलेतन इत्तेफ़ाक़ होता है। लोग रूठ रूठ कर उठ खड़े होते हैं, लेकिन ये सोच कर फिर बैठ जाते हैं कि अब तो घबरा के ये कहते हैं कि घर जाएंगे, घर में भी चैन न पाया तो किधर जाएंगे। कॉफ़ी पी पी कर समाज को कोसने वाले एक इंटेलेक्चुअल ने मुझे बताया कि कॉफ़ी से दिल का कमल खिल जाता है और आदमी चहकने लगता है। मैं भी उस राय से मुत्तफ़िक़ हूँ। कोई माकूल आदमी ये सयाल पी कर अपना मुंह बंद नहीं रख सकता। उनका ये दावा भी गलत नहीं मालूम होता कि कॉफ़ी पीने से बदन में चुस्ती आती है। जभी तो लोग दौड़ दौड़ कर कॉफ़ी हाउस जाते हैं और घंटों वहीं बैठे रहते हैं। बहुत देर तक वो ये समझाने की कोशिश करते रहे कि कॉफ़ी नहायत मुफर्रा है और दिमाग को रोशन करती है। इसके सबूत में उन्होंने अपनी मिसाल दी कि अभी कल का वाक़या है, मैं दफ्तर से घर बेहद निढाल पहुंचा। बेगम बड़ी मिजाजदां है, फ़ौरन कॉफ़ी का टी पॉट लाकर सामने रख दिया। मैं ज़रा चकराया, फिर क्या हुआ? मैंने बड़े इश्तियाक से पूछा। मैंने दूध दान में से क्रीम निकाली, उन्होंने जवाब दिया। मैंने पूछा, शक्करदान में से क्या निकला? फरमाया, शक्कर निकली और क्या हाथी घोड़े निकलते। मुझे गुस्सा तो बहुत आया, मगर कॉफ़ी का सा घूंट पीकर रह गया। उम्दा कॉफ़ी बनाना भी कीमियागरी से कम नहीं। ये इसलिए कह रहा हूँ कि दोनों के मुतालिक यही सुनने में आया है कि बस एक आँच की कसर रह गई। हर एक कॉफ़ी हाउस और ख़ानदान का एक मखसूस नुस्खा होता है नुस्खा होता है जो सीना बसीना हलक बहलक मुंतकिल होता रहता है।
मशरिक़ी अफ़्रीका के उस अंग्रेज़ अफ़सर का नुस्ख़ा तो सभी को मालूम है, जिसकी मज़ेदार कॉफ़ी की सारे ज़िले में धूम थी। एक दिन उसने एक नहायत पुरतकल्लुफ़ दावत की, जिसमें उसके हबशी खानसामा ने बहुत ही खुश ज़ायका कॉफ़ी बनाई। अंग्रेज़ ने बनज़र हौसला अफ़ज़ाई उसको मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के सामने तलब किया और कॉफ़ी बनाने की तरकीब पूछी। हबशी ने जवाब दिया, बहुत ही सहल तरीक़ा है। मैं बहुत सा खौलता हुआ पानी और दूध लेता हूँ, फिर उसमें कॉफ़ी मिलाकर दम करता हूँ। लेकिन उसे हल कैसे करते हो? बहुत महीन छन्नी होती है। हुजूर के मोज़े में छानता हूँ। क्या मतलब? क्या तुम मेरे कीमती रेशमी मोज़े इस्तेमाल करते हो? आका ने गज़बनाक होकर पूछा। खानसामा सहम गया। नहीं सरकार, मैं आपके साफ मोज़े कभी इस्तेमाल नहीं करता। सच अर्ज़ करता हूँ कि मैं कॉफ़ी की तुंदी और तलख़ी से ज़रा नहीं घबराता। बचपन ही से यूनानी दवाओं का आदी रहा हूँ और क़ुव्वत बर्दाश्त इतनी बढ़ गई है कि कड़वी से कड़वी गोलियाँ खा के बेमज़ा न हुआ। लेकिन कड़वाहट और मिठास की आमेज़िश से जो मोतदिल क़वाम बनता है, वो मेरी बर्दाश्त से बाहर है। मेरी इंतहा पसंद तबीयत इस मीठे ज़हर की ताब नहीं ला सकती। लेकिन दिक्कत ये आन पड़ती है कि मैं मेज़बान के इसरार को अदावत और वो मेरे इनकार को तकल्लुफ़ पर महमूल करते हैं। लिहाजा जब वो मेरे कप में शक्कर डालते वक्त अखलाकन पूछते हैं, एक चमचा या दो, तो मजबूरन यही गुजारिश करता हूँ कि मेरे लिए शक्करदान में कॉफ़ी के दो चमचे डाल दीजिए। साफ़ ही क्यों न कह दूँ कि जहाँ तक अशियाए खुर्दोनोश का ताल्लुक़ है, मैं तहज़ीब हवास का कायल नहीं। मैं ये फ़ौरी फ़ैसला ज़हन के बजाय ज़ुबान पर छोड़ना पसंद करता हूँ। पहली नज़र में जो मोहब्बत हो जाती है, उसमें बिलउमूम नीयत का फ़ुतूर कार फरमा होता है। लेकिन खाने पीने के मामले में मेरा नज़रिया ये है कि पहला ही लुक़मा या घूंट फ़ैसला कुन होता है। बाज़ायका खाने की आदत को ज़ौक़ में तब्दील करने के लिए बड़ा पित्ता मारना पड़ता है, मगर मैं इस सिलसिले में बरसों तलख़ी कामो दहन गवारा करने का हामी नहीं, ता वक्त के इसमें बीवी का इसरार या गिरहस्ती मजबूरियाँ शामिल न हों। बिनाबरी मैं हर कॉफ़ी पीने वाले को जन्नती समझता हूँ। मेरा अकीदा है कि जो लोग उम्र भर हंसी खुशी ये अज़ाब झेलते रहे, उन पर दोज़ख और हमीम हराम है। कॉफ़ी अमेरिका का कौमी मशरूब है। मैं इस बहस में नहीं उलझना चाहता कि अमेरिकी कल्चर कॉफ़ी के ज़ोर से फैला या कॉफ़ी कल्चर के ज़ोर से राइज हुई। ये बईनई ऐसा सवाल है जैसे कोई बेअदब ये पूछ बैठे कि गुबार ख़ातिर चाय की वजह से मकबूल हुई या चाय गुबार ख़ातिर के बाइस। एक साहब ने मुझे लाजवाब करने की खातिर ये दलील पेश की, अमेरिका में तो कॉफ़ी इस कदर आम है कि जेल में भी पिलाई जाती है।
अर्ज़ किया कि जब ख़ुद कैदी इस पर एहतजाज नहीं करते तो हमें क्या पड़ी है कि वकालत करें। पाकिस्तानी जेलों में भी कैदियों के साथ ये सलूक रवां रखा जाए तो इंसदाद जराइम में काफ़ी मदद मिलेगी। फिर उन्होंने बतलाया कि वहाँ लाइलाज मरीज़ों को बशाश रखने की गरज से कॉफ़ी पिलाई जाती है। कॉफ़ी के सरीउत तासीर होने में क्या कलाम है। मामले में जानवर और इंसान के गोश्त को मसावी दर्जा देते थे। लेकिन जहाँ तक पीने की चीज़ों का ताल्लुक़ है, हमने उनके बारे में कोई बुरी बात नहीं सुनी। मगर हम तो चीनियों की रची हुई हिस्से शामा की दाद देते हैं कि न मंगोल हुक्मरानों का जबर तशद्दुद उन्हें पनीर खाने पर मजबूर कर सका और न अमेरिका उन्हें कॉफ़ी पीने पर आमादा कर सका। तारीख़ शाहिद है कि उनकी नफासत ने सख्त कहत के ज़माने में भी फ़ाक़े और अपने फ़लसफ़े को पनीर और कॉफ़ी पर तरजीह दी। हमारा मंशा अमेरिकी या चीनी आदात पर नुक्ताचीनी नहीं। हर आज़ाद कौम का ये बुनियादी हक़ है कि वो अपने मुँह और मादे के साथ जैसा सलूक करना चाहे, बेरोक टोक करे। इसके अलावा जब दूसरी कौमें हमारी रसावल, नहारी और फालूदे का मज़ाक नहीं उड़ाती तो हम दखल दर माकूलात करने वाले कौन? बात दरअसल ये है कि तरक्की याफ्ता ममालिक में प्यास बुझाने के लिए पानी के अलावा हर रकीक शय इस्तेमाल होती है। सुना है जर्मनी में, जहाँ कौमी मशरूब बियर है, डॉक्टर बदरजा मजबूरी बहुत ही तंदुरुस्त व तवाना अफराद को खालिस पानी पीने की इजाज़त देते हैं। लेकिन जिनको आबनोशी का चस्का लग जाता है, वो रातों को छुप छुप कर पानी पीते हैं। मशरक़ी और मगरबी मशरूबात का मुवाज़ना करने से पहले ये बुनियादी उसूल ज़हन नशीन कर लेना अज़ बस ज़रूरी है कि हमारे यहाँ पीने की चीज़ों में खाने की ख़ुसूसियात होती हैं। अपनी कदीम मशरूबात मसलन यखनी, सत्तू और फालूदे पर नज़र डालिए तो ये फ़र्क वाज़ेह हो जाता है। सत्तू और फालूदे को ख़ालिसतन लुग़वी मानों में न आप खा सकते हैं और न पी सकते हैं, बल्कि दुनिया में अगर कोई ऐसी शय है जिसे आप बा मुहावरा उर्दू में बयक वक्त खा पी सकते हैं तो यही सत्तू और फालूदा है, जो ठोस ग़िज़ा और ठंडे शरबत के दरमियान एक नाकाबिल बयान समझौता है। लेकिन आजकल इन मशरूबात का इस्तेमाल ख़ास ख़ास तकरीबों में ही किया जाता है। इसका सबब ये है कि अब हमने अदावत निकालने का एक और मुहज़्ज़ब तरीक़ा अख्तियार किया है। आपके ज़हन में खुदा न ख़ास्ता ये शुबा न पैदा हो गया हो कि राक़िमुल राक़िमुस्सुतूर कॉफ़ी के मुकाबले में चाय का तरफ़दार है, तो मज़मून ख़त्म करने से पहले इस गलत फ़हमी का इज़ाला करना ज़रूरी समझता हूँ। मैं कॉफ़ी से इसलिए बेज़ार नहीं हूँ कि मुझे चाय अज़ीज़ है, बल्कि हकीकत ये है कि कॉफ़ी का जला चाय फूंक फूंक कर पीता है। एक हम हैं कि हुए ऐसे पशेमान के बस, एक वो हैं कि जिन्हें चाय के अरमां होंगे।